नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार स्कूल न्यूज में। दोस्तों, चार लंबित भर्तियों में ईडब्ल्यूएस आरक्षण के लाभ के लिए मांगे गए आवेदन। आपको बताने वाला हूं मैं इन कौन-कौन सी चार भर्तियां हैं और इनमें कुल कितने आवेदन हैं और कुल इसमें कितने पद हैं। यूपी ट्रिपल एस सी अभ्यर्थियों को 21 नवंबर तक आवेदन संशोधित करने का मिला है मौका। देखिए, अगर हम इन चार भर्तियों की बात करें तो ये चार भर्तियों में कुल मिलाकर दो हज़ार चार सौ अड़सठ पद हैं, ठीक है। और इसमें जो, अ, छात्रों की संख्या है कुल मिलाकर वो है दो लाख छब्बीस हज़ार, ठीक है। और ये सभी चारों भर्तियों के छात्र बहुत लंबे समय से, कई सालों से अपनी भर्तियां पूरी होने का इंतजार कर रहे हैं। और ये मुद्दा जो है बहुत लंबे समय से उठ रहा है, लेकिन अब, अब जाकर इस पर कोई कार्रवाई हो पाई है, ठीक है। अगर हम बात करें कि कौन-कौन सी ये भर्तियां हैं और इसमें जो है ईडब्ल्यूएस को लेकर जो अब इसमें आवेदन जोड़े गए हैं, तो पहली भर्ती जो है आपकी है वो है सम्मिलित तकनीकी सेवा, 2016 की ये भर्ती है। इसमें कुल पद हैं चार सौ छियासी और कुल जो आवेदक हैं वो हैं बावन हजार एक सौ छप्पन, ठीक है दोस्तों। अगली भर्ती की बात करें तो दूसरी भर्ती है सम्मिलित अवर अभियंता एवं उपवास्तुविद, और ये भर्ती दो, अ, 2016 की है और इसमें भी कुल पद हैं चार सौ नवासी और कुल छात्रों की संख्या है इसमें जो कुल आवेदन है वो है तैंतालीस हजार एक सौ सड़सठ। देखिए, ईडब्ल्यूएस को लेकर ये भर्तियां पाँच सालों से फंसी हुई थी, पाँच साल तक इसका कोई एग्जाम नहीं हो पाया। कितना लंबा समय होता है दोस्तों पाँच साल का, ठीक है। और पाँच साल के बाद अब आयोग की नींद खुली है और आयोग ने अब इस पर कोई एक्शन लिया है। तीसरी भर्ती है सम्मिलित अवर अभियंता संगणक एवं फोरमैन परीक्षा 2018 और इसमें कुल पद हैं चौदह सौ सतहत्तर पद हैं इसमें, और इसमें कुल आवेदक हैं एक लाख उन्नीस हजार तीन सौ छिहत्तर इसमें आवेदक हैं और 2018 की ये भर्ती है, ठीक है। ये भर्ती भी तीन साल पुरानी हो चुकी है, अब जाकर इस पर कोई एक्शन हो पाया है। चौथी भर्ती है राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद संयुक्त संवर्ग परीक्षा 2018, इसमें कुल पद हैं आपके 16 और इसमें कुल आवेदक हैं ग्यारह हजार सात सौ बयालीस। तो कुल मिलाकर अगर बात करें तो इसमें कुल जो आवेदक हैं वो हैं दो लाख छब्बीस हजार और कुल पद हो गए चारों भर्तियों में चौबीस सौ अड़सठ। दोस्तों, केवल ईडब्ल्यूएस की वजह से ये चारों भर्तियां रुकी पड़ी थीं, क्योंकि ये सरकार का एक नियम आया था कि जिन भर्तियों की अभी तक परीक्षा नहीं हुई है उन भर्तियों में ईडब्ल्यूएस लागू किया जाए, और केवल ईडब्ल्यूएस की वजह से ही ये चारों की चारों भर्तियां जो हैं अटकी पड़ी थी तीन साल से और पाँच साल से। अब जाकर आयोग ने इन भर्तियों पर कोई एक्शन लिया है।
देखिए, वो बात तो ठीक है, लेकिन जो और कैटेगरी वाले बच्चे हैं, चाहे वो ओबीसी वाले हों या एससी वाले हों या एसटी वाले हों, उनको इस चीज़ का नुकसान झेलना पड़ा। भाई उनकी भर्ती भी तो ये थी और उनके लिए पाँच साल तक इसकी परीक्षा नहीं हो पाई, तो इन छात्रों को, अदर कैटेगरी वाले छात्रों को इसका नुकसान पूरी तरह से झेलना पड़ा। उन्होंने चार साल तक, पाँच साल तक और तीन साल तक इस भर्तियों के परीक्षा होने का इंतजार किया। लेकिन ये जो रीजन था ये सही था कि भाई ईडब्ल्यूएस के मैटर को लेकर इन चारों भर्तियों पर एक्शन नहीं हो रहा था, लेकिन अब आयोग ने ईडब्ल्यूएस इसमें लागू कर दिया है और जो जो छात्र के पास ईडब्ल्यूएस है इन चारों भर्तियों में, वो इसमें ईडब्ल्यूएस अपना लगा सकते हैं और ईडब्ल्यूएस के दस प्रतिशत आरक्षण का लाभ इस भर्ती, इन भर्तियों में ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये खबर है यूपी ट्रिपल एस सी की इन चारों भर्तियों के संबंध में। किसी और भर्ती के संबंध में या परिणाम के संबंध में कोई भी जानकारी मुझे मिलेगी तो आपको सबसे पहले मेरे चैनल पर ऑथेंटिक जानकारी दे दी जाएगी। दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।